हेलो दोस्तों, तो आज के इस Video में मैं आप लोगों को समझाने वाला हूँ copyright strike के बारे में। वैसे आप लोगों को पता होगा, पर फिर भी मैं copyright strike के बारे में थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ कि copyright strike आप लोगों को कब और कैसे मिलता है। अगर आपको copyright strike मिल गया तो यूट्यूब की तरफ से क्या इफेक्ट पड़ेगा आपके चैनल में, क्या यूट्यूब चैनल आपका डिलीट कर देगा, टर्मिनेट कर देगा या क्या करेगा। तो कंप्लीट डिटेल मैं आपको इस Video में बताने वाला हूँ, क्योंकि बोला जाए तो एक कम्युनिटी गाइडलाइंस हो गया, वो भी बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, उससे भी हम लोग को बच के चलना है। और एक copyright strike दोनों ही एक ही काम करता है, आपका चैनल डिलीट करने का काम करता है अगर आप गलत करेंगे तो। कम्युनिटी गाइडलाइंस के लिए मैं कंप्लीट डिटेल अच्छा से मैं बता दिया आप लोगों को, नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं, क्योंकि उससे भी आप लोगों को बच के चलना है। कोई भी पॉलिसी वायलेंस नहीं करना है जिसके कारण यूट्यूब का आपका चैनल को डिलीट कर दें, क्योंकि रिसेंटली बहुत सारा चैनल जो है इंडिया में यूट्यूब ने डिलीट कर दिया है, तो उससे हम लोग को बचना है। और दूसरा जो है copyright strike, तो ये क्या है copyright strike, तो आज copyright strike के बारे में भी हम लोग बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं techno for India YouTube channel. तो चलिए Video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले copyright strike, तो आप लोग को पता होगा कि copyright, copyright से तो आप लोग समझ ही चुके होंगे कि किसी और का चीज़ अगर हमने कॉपी कर लिया तो वही होता है कॉपीराइट्स। तो ये एक कानून है जिसमें आप किसी और का चीज़ को डुप्लीकेट नहीं कर सकते हैं। तो अभी यूट्यूब में ये लागू है, पर उससे पहले भी लागू था, क्योंकि किसी का मूवी अगर होता है या फिर किसी बैनर वैनर होता है, कोई भी इमेजेस होता है, कोई अगर कॉपी कर लेता है या फिर मूवी का ही डुप्लीकेट होता है, तो किसी सॉन्ग्स का ही डुप्लीकेट हो गया, उस समय पायरेसी की सीडी कैसेट्स आते थे, तो आप लोग को पता है कि वो सब कॉपीराइट्स ही होते थे। तो वो सब में भी बहुत इंडिया में कानून बना हुआ है। तो सेम पॉलिसी यूट्यूब में भी है कि आप किसी और के Video को अगर आप अपने चैनल में अपलोड कर देते हैं तो copyright strike होगा। तो पहले आप लोगों को क्लियर करवा देता हूँ कि क्या क्या चीज़ करने से आपके चैनल में copyright strike आएगा। तो सबसे पहली बात तो आप जो गूगल से इमेज आनते हैं, इमेज डाउनलोड करते हैं, अगर वो copyright फ्री इमेजेस नहीं है, किसी और का कंटेंट का क्रिएट किया हुआ इमेज है जो उसने परमिशन नहीं दिया है किसी और को यूज करने के लिए, आप अगर लेके आ गए अपने थंबनेल में लगा दिए या फिर Video में यूज कर लिए, तो आपको copyright strike आना है। आज नहीं आएगा, हो सकता है कुछ दिन बाद आ जाए, पर वो आ सकता है। दूसरा है कि किसी और के Video का कोई एक क्लिप्स आपने कॉपी कर लिया, दस सेकंड पंद्रह सेकंड का कोई एक क्लिप्स आपको ऐसा लगा कि हाँ वो मैं भी अगर कैमरा से रिकॉर्डिंग करूँगा तो सेम टू सेम होगा, उसने भी रिकॉर्डिंग करेगा तो वो भी सेम टू सेम होगा, तो उसी का क्लिप्स मैं ले लेता हूँ। क्योंकि ब्लॉगिंग चैनल में ज़्यादातर होता है, आप अगर कहीं सी साइड में है, बीच में है, तो आप भी अगर रिकॉर्डिंग करेंगे तो सेम बीच ही रिकॉर्ड होगा, और कोई और भी अगर रिकॉर्ड करके यूट्यूब में डाला तो सेम टू सेम ही बीच होगा। तो आप सोचेंगे कि उसी Video को मैं कॉपी करके डाल दूँ, मुझे जाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा बीच में। तो क्या होगा, यूट्यूब का एल्गोरिदम इतना ही बेस्ट है कि वो वीडियो का एक एक ट्रैक को ही पहचान लेता है, एक एक सेकंड माइक्रो सेकंड को भी पहचान लेता है। तो जैसे पहचान लेगा कि आपने किसी और का चैनल से डाउनलोड करके इसको कॉपी किया है, इस वीडियो को आप यूज किया अपने चैनल में, तो तुरंत उसके जो ऑनर्स है उनके पास मैसेज भेज देगा कि आपका वीडियो का इतना पार्ट जो है वो किसी और ने यूज किया है, तो ऑनर जो है आपको copyright strike दे सकते। उसके अलावा दोस्तों किसी और का आइडेंटिटी अगर आप यूज करेंगे विदाउट उसके परमिशन में, जैसे किसी पर्सन सेलिब्रिटी उन लोगों का परमिशन के बिना अगर उनका वीडियो में अपने चैनल में दिखा दिया या उनका इमेज मैंने थंबनेल में लगा दिया, तो वो भी चाहे तो copyright strike आपको दे सकते हैं, तो उससे भी आपके चैनल में copyright strike मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप अगर म्यूजिक यूज करेंगे किसी का भी, कोई भी मूवी का गाना हो गया या फिर किसी का भी म्यूजिक अगर आप यूज करेंगे तो उसमें भी copyright आपको क्लेम मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। इसीलिए आप लोगों को करना क्या है कि copyright फ्री म्यूजिक यूज करना है, copyright फ्री इमेजेस यूज करना है, copyright फ्री वीडियो यूज करना है। तो ये सब मिलेगा कहाँ, तो कहाँ मिलेगा उसके लिए दोस्तों आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा, म्यूजिक, वीडियो, इमेज कहाँ से लेना है सबके सब आप लोगों को मिल जाएगा। तो वो आप यूज कर सकते हैं, उसमें कोई भी रिस्क नहीं है, आपको copyright strike, copyright क्लेम कुछ भी नहीं मिलेगा। सो I hope कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि क्या करेंगे हम लोग तो हम लोग को copyright strike मिल सकता है। तो अब मैं बता देता हूँ कि अगर copyright strike आप लोगों को मिल गया तो यूट्यूब की तरफ से क्या इफेक्ट पड़ेगा आपके चैनल में। तो जैसे कम्युनिटी गाइडलाइंस का रूल्स है वैसा copyright strike का भी है। पहला स्ट्राइक आपका इग्नोर कर दिया जाएगा, आपको बस बताएगा यूट्यूब कि आपको उस वीडियो में स्ट्राइक मिल चुका है, आप वीडियो को हटा दीजिए, डिलीट कर दीजिए, तो ये ऑप्शन आपको मिलेगा। दूसरा में भी सेम मिलेगा। तीसरे में क्या होगा, आपका कंप्लीट तीन स्ट्राइक हो गया तो आप यूट्यूब वाला खुद ही आपका चैनल हटा देगा, क्योंकि यूट्यूब को समझ में आ जाएगा कि ये बंदा तो copyright में ही चल रहा है, ये अपना चैनल में पूरा का पूरा ही copyright ही बना रहा है, तो इसको रख के फ़ायदा नहीं है, वो आपका कंप्लीट चैनल पूरा का पूरा वीडियो सब रिमूव कर देगा। पहला स्ट्राइक हो सकता है हम लोग से मिस्टेक हो गया कि कभी कोई म्यूजिक हम लोग को पता नहीं चला कि वो copyright फ्री म्यूजिक नहीं है, हमने यूज कर लिया, या किसी का इमेज ऐसा लगता है कि भाई सब लोग यूज कर रहे हैं तो हम भी यूज करें, क्या प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को नहीं मिला है, उन लोग का किस्मत अच्छा है, शायद आपको मिल जाए। तो वो सब क्या होता है, फर्स्ट और सेकंड हम हो सकता है हम लोग से कोई मिस्टेक हो जाए, तो उस मिस्टेक में हम लोग को करना क्या है, तुरंत अब यूट्यूब के एडिट सेक्शन में जाके उस पार्ट को, उस क्लिप को जहाँ पे copyright strike मिला है, क्योंकि आप लोग को पता चल जाएगा कि किस वीडियो के किस पार्ट में किस क्लिप में copyright strike है, तो उसको आप यूट्यूब के एडिट सेक्शन में जाके कंप्लीट डिलीट कर सकते हैं। अगर आप लोग को परेशानी है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा कि कैसे आप यूट्यूब के एडिट सेक्शन में जाके डिलीट कर सकते हैं। अगर कंप्लीट एंटायर वीडियो ही copyright फ्री है तो पूरा का पूरा वीडियो ही आप डिलीट कर दीजिए। तो ये एक ऑप्शन आपके पास है, ये करेंगे तो आप copyright क्लेम आपके चैनल से हट जाएगा। और एक बात ध्यान रखिए, किसी भी वीडियो में अगर copyright क्लेम या copyright strike मिल जाता है तो उस चैनल का मोनेटाइजेशन बंद हो जाता है, उसका अर्निंग आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा, या फिर उसका अर्निंग जो है उसका जो ऑनर्स है उनको मिलेगा, यूट्यूब डायरेक्टली उस ऑनर को पेमेंट कर देगा। तो यही चक्कर है कि बहुत सारा वीडियो ऐसा होता है कि किसी और का कंटेंट ले लेता है, म्यूजिक वीडियो उनका यूज करता है, क्योंकि उसका जो अर्निंग है उनको नहीं मिलता, वो डायरेक्टली उस ओनर को मिलता है। और जिसने copyright किया है, जिसने कॉपी किया है, उसने डायरेक्ट ओनर से बात कर लेता है और उनसे म्यूचुअली पेमेंट का बात कर लेता है कि मेरे चैनल में जो भी चलेगा तो यूट्यूब आपको पेमेंट देगा, आप मुझे कुछ पेमेंट दे देना। तो इस तरीके से अंडरस्टैंडिंग से हो जाता है। सो दोस्तों मैं यही बोलूँगा कि जेन्युइन बनाइए, खुद का ओन कंटेंट बनाइए, क्योंकि यूट्यूब भी आपको यही सजेस्ट करता है कि यूट्यूब में आप वीडियो बना रहे हैं तो कम्प्लीटली हंड्रेड परसेंट आपका खुद का वीडियो हो। हाँ, copyright फ्री म्यूजिक आप यूज कर सकते हैं, copyright इमेजेस वीडियोस आप यूज कर सकते हैं, बाकी का हंड्रेड परसेंट आपका खुद का ही होना चाहिए। तो copyright strike से आप हमेशा बचे रहेंगे। तो दोस्तों Video आपको कैसा लगा, Video अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिए, साथ ही Bell Icon को दबाइए, क्योंकि इसी तरीके का Video हमेशा मैं लेके आता रहता हूँ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।
Now I gotta say goodbye.